आज का वीडियो हमारा है Patriot by Robert Browning. ये आप फोटो में देख सकते हो, ये यहाँ पे Robert Browning है, इंग्लिश पोइट हैं, इंग्लैंड के पोइट थे, काफ़ी फेमस पोइट हैं। तो इन्हीं की ये पोइम है Patriot, इसके ऊपर वीडियो है। मैं Patriot के ऊपर वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैक्सिमम जो कमेंट्स में सेक्शन में जो कमेंट्स थे वो Patriot के ऊपर थे। तो अगर आप किसी चीज़ के ऊपर चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊँ तो उसके लिए मुझे मैक्सिमम कमेंट्स चाहिए। तो कमेंट सेक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, जिसमें भी जिस भी टॉपिक के ऊपर कमेंट्स मैक्सिमम होंगे कमेंट सेक्शन में, जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो उसी के ऊपर होगा। आगे बढ़ने से पहले बता दूं, इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस बेल आइकन को ज़रूर हिट करें ताकि हर नया वीडियो जो भी आए उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। बता दूं, एक्चुअल में इस पोइम, ये जो पोइम है वो एक मोनोलॉग है। मोनोलॉग क्या होता है? मोनोलॉग वो होता है जब आदमी अपने आप से बात करता है, ठीक है, अपने आप से बात कर रहे हैं ये। इस पोइम में पोएट Robert Browning, डायलॉग मतलब होता है जब दो लोग बात करते हैं। तो ये जो पोइम है ये मोनोलॉग है, अपने आप से बात कर रहे हैं। इस पोइम में इन्होंने बात की है एक इंसान की जो कि Patriot था, ठीक है। Patriot मतलब जो नेशन को बहुत प्यार करता था, नेशन के लिए लड़ता था, ठीक है, उस तरीके का इंसान था। और स्टार्टिंग में इसमें पोएम में बताया गया है ये जो इंसान था जिसके बारे में पोएट बात कर रहा है वो एक हीरो था। मतलब उसको जो कंट्री के लोग थे एक एज अ हीरो ट्रीट करते थे कि बड़ा अच्छा आदमी है, तालियां बजती थी, उसका बहुत स्वागत होता है जैसे कोई एक, एक सेलिब्रिटी होता है, ठीक है। तो स्टार्टिंग की पोएम में उस इंसान को एज अ सेलिब्रिटी ट्रीट किया गया है, लेकिन बाद में उसी इंसान को ऐसे ट्रीट किया गया जैसे कि वो कोई एक क्रिमिनल है, ठीक है, उसे सजा दी गई और उसे मार दिया गया। तो ये जो पोइम है ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहले पार्ट में पोइट ने एक इंसान के बारे में बताया जिसको पूरा का पूरा कंट्री हीरो मानती है, ठीक है, एक सेलिब्रिटी मानती है। लेकिन सेकंड पार्ट में पोइम में दिखाया गया है वो हीरो से वो क्रिमिनल जैसा उसको ट्रीट किया जाता है। पहले पार्ट में लोग उसको एज अ हीरो ट्रीट कर रहे हैं, सेकंड पार्ट में लोग उसको एज अ क्रिमिनल ट्रीट कर रहे हैं और उसको एग्जीक्यूट किया जाता है, फाइनली उसको मार दिया जाता है। तो पोएम का जो बैकग्राउंड है वो उसके अराउंड है। चलिए अब स्टेप बाय स्टेप देखते हैं, लाइन बाय लाइन। स्टार्टिंग में यहाँ पे अब ये स्टार्टिंग के जो स्टैंजाज हैं इसमें एज अ हीरो ट्रीट किया जा रहा है उस इंसान को, तो वहाँ पे वो बता रहे हैं it was all roses roses all the way with myrtle mixed in my path like mad, ठीक है। तो इसमें क्या है, एक साल पहले के टाइम को याद कर रहा है वो इंसान, ठीक है, एक साल पहले को के टाइम को याद कर रहा है। उस टाइम पे वो बता रहा है कि उसको लोग एज अ हीरो ट्रीट करते थे। वो कहता था जब मैं चलता था तो मेरे पूरे ही रास्ते में ऐसा लगता था जैसे गुलाब बिखरे हुए हैं, ठीक है, ऐसा लगता था। ये, ये भी मेटल भी एक एक तरीके का फ्लावर है, ठीक है, रोज़ के साथ साथ ये वाला फ्लावर भी मिक्स होता था मेरी मेरे आ, रास्ते में, ठीक है।
तो ये मतलब ऐसा दिखाया गया, एक साल पहले की ये चीज़ याद कर रहा है, मतलब लोग इतने ज़्यादा दीवाने थे, जहाँ पे भी जाता था वहाँ पे फूल ही फूल बिखरे होते थे रास्ते में, जैसे कि मतलब कोई राजा आ रहा है, स्वागत करते थे लोग, ठीक है। House roof seem to heave and sway, the church spires flamed, such flags they had a year ago on this very day, ठीक है। जो लोगों की घर की छतें थी, लोग घर की छतों पे आ आके लोग चिल्लाते थे, चीखते थे, मतलब जैसे कि होता नहीं कोई फिल्म स्टार निकल जाए तो आप लोग अपनी छतों पे जा जा के, अगर वहाँ से आपके एरिया में से मान लीजिए आप फिल्म स्टार निकल जाए तो कितनी भीड़ इकट्ठी हो जाएगी, लोग छतों पे जा जा के चीखते हैं, चिल्लाते हैं, बहुत ज़्यादा नारेबाजी होती है, बहुत ज़्यादा हू हल्ला होता है। जैसे कि क्रिकेट का मैच होता है, लोग स्टेडियम पर चढ़ चढ़ के देखते हैं, खूब ज़्यादा क्या कहते हैं <clears throat> लोग आवाज़ें निकालते हैं, ठीक है, अपने अपने फेवरेट स्टार की फेवरेट स्टार को बूस्ट अप करते हैं, चीयर अप करते हैं। तो इस तरीके से हमें बताया गया एज अ हीरो दिखाया गया है, ठीक है। लोग छतों पर चढ़ के उसको प्रेस करते थे वहाँ पे, ठीक है। और <clears throat> वो बता रहा है कि जो चर्च था, ठीक है, चर्च के ऊपर टॉप पे, ठीक है, स्पायर्स मतलब एक ऐसा ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, स्ट्रक्चर को स्पायर बोलते हैं इस टाइप के, वहाँ पे भी झंडे लगे होते थे, ठीक है, जब ये आता था तो झंडे लग जाते थे, ठीक है। तो <clears throat> यही समझ लीजिए, जैसे बोला जाता है नॉर्मल लैंग्वेज में हम यूज़ करते हैं कि इस इंसान ने झंडे गाड़ दिए, तो वो समझ लीजिए मतलब एक ही, मतलब ऐसा ये एक साल पहले का अपना टाइम याद कर रहा है कि एक साल पहले जब ये सड़क से निकलता था तो लोग मतलब एक तरीके से लोग एकदम दीवाने हो जाते थे, पागल हो जाते थे, ठीक है, इस इसको देखने के लिए इसको तरस जाते थे लोग, जैसे कोई बहुत बड़ा हीरो आ रहा है, ठीक है। तो इसका जो welcome होता था बहुत ही हीरोइक welcome होता था, ठीक है। तो यहाँ से हमें समझ में आ रहा है। फिर the air broke into a mist with bells, the old walls rocked with the crowd and cries. मतलब फिर यहाँ पे वही दिखाया गया, जो हवा थी, मतलब उस जो आसपास का एनवायरनमेंट में था वहाँ पे ऐसा लगता था जैसे बहुत बड़े बड़े घंटे बजाए जा रहे हैं, बेल्स बजाई जा रही हैं, मतलब इसकी ग्लोरी में इसको ग्लोरीफाई किया जा रहा है कि बहुत बड़ा हीरो आ रहा है, ठीक है। और लोग इतना चीखते थे, चिल्लाते थे, क्राउड एंड क्राइज की जो आसपास की जो वॉल्स थी वहाँ से एको होता था, हर जगह आवाज़ें आती थी, ठीक है। जैसे किसी, मैंने वही बोला ना, जैसे आपको कोई फेवरेट फिल्म स्टार आपके एरिया में आ जाए या कोई फेवरेट पॉलिटिशियन आ जाए या कोई भी एक फेवरेट सेलिब्रिटी आ जाए, तो लोग कितना ज़्यादा उस टाइम पे चीखते हैं, चिल्लाते हैं, ठीक है, कितना हूटिंग होती है उस टाइम पे। तो सेम उसी तरीके से कितना चीयर अप करा गया था, तो ये बता रहा है, मतलब इतना ज़्यादा इसका इम्पैक्ट था, ठीक है। Had I said good folk mere noise repels, but give me your sun from yonder skies, they had answer and afterward what else. वो कह रहा है कि अगर मैं उनको बोलता, उन्हीं मतलब ये जो लोग, जो क्राउड इतना मेरे लिए चीख रहा है, चिल्ला रहा है, कि अगर तुम मेरे को सन भी ला के दे दो ना स्काई में से, तो वो लोग मेरे को वो भी ला के दे देते, ठीक है, वो ला के देते और फिर पूछते कि ठीक है तुमने सन मांगा, हमने तुम्हें सन दिया, अब तुम्हें क्या चाहिए, इसके बाद भी तुम्हें क्या चाहिए, हम तुम्हें वो भी देंगे। कहने का मतलब यह है कि वो कह रहा है कि लोग मेरे इतने दीवाने थे उस टाइम पे, अगर मैं उनसे कुछ माँगता ना तो वो तो देते ही देते, अपनी फेवरेट चीज देते ही देते, उसके बाद और पूछते कि और क्या चाहिए, ठीक है, तो ये यहाँ पे इसका मतलब है। फिर alack alack it was I who leaped at the sun to give it my loving friends to keep. ठीक है, अब यहाँ से देखो, यहाँ तक तो ये दिखाया गया कि ये बड़ा ही हीरो टाइप का आदमी था जो याद कर रहा है एक साल पहले के अपने उस इंसिडेंट को कि लोग इसको एज अ हीरो मानते थे। अब यहाँ से थोड़ा गेम चेंज हो रहा है, यहाँ पे फिर वो बता रहा है कि अब यहाँ से चीज़ें अब एज अ हीरो नहीं रही हैं, यहाँ से इसका थोड़ा फॉल स्टार्ट हो गया। ठीक है, अ, <clears throat> अब कैसे फॉल स्टार्ट हुआ है उस कैरेक्टर का जिसके बारे में पोइट बात कर रहा है। यहाँ पे एक्चुअल में एक, अ, कंपैरिजन किया गया था, एक ग्रीक माइथोलॉजी है, ठीक है, उस ग्रीक माइथोलॉजी में एक, अ, अ, एक इंसान था जो, अ, अ, कैद से निकल जाता है, कैद से छूटता है, छूट जाता है, और उस छूटता कैसे है, जब कैद से छूटता है ना तो उसको, उसको पंख लग जाते हैं, विंग्स लग जाते हैं, और जब नए नए विंग्स लगते हैं, ठीक है, जैसे मान लो आपको मैंने प्रिजन में डाल दिया और आपके नए नए विंग्स लगे तो उसको, उसको विंग्स मिल जाते हैं हवा में उड़ने के लिए। तो बहुत ज़्यादा क्या होता है, आदमी एकदम से नए विंग्स मिलते हैं तो एकदम, अ, बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, तो वो ऊपर जाके ना, अ, उसको उड़ने की ताकत मिल जाती है। ठीक है, वो उस, अ, मैंने बोला जेल में से, अ, ग्रीक माइथोलॉजी के हिसाब से एक कैरेक्टर था, वो जेल से छूट जाता है, जेल से भाग जाता है, उसको उड़ने की ताकत मिल जाती है, विंग्स आ जाते हैं और वो उड़ने की ताकत उसको मिलती है नई नई, तो खुश हो जाता है, इतना खुश हो जाता है जाके कि सन में जाके एंटर हो जाता है और सन में जाके बर्न हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो कंपैरिजन कर रहा है ना ये कैरेक्टर जो Patriot है, इससे कंपैरिजन हो रहा है। तो वो बता रहा है कि मैंने भी, जैसे वो ग्रीक माइथोलॉजी में वो बंदा था जिसको विंग्स मिले, ऊपर जाके सन में जाके उसको नए नए विंग्स मिले, खुश हो गया, इतना ओवर एस्टिमेट कर लिया अपनी पावर को और जाके सन में जाके बर्न हो गया, सन में जाके गिर गया। तो कह रहा है इसी तरीके मेरे साथ हुआ, it was I who leaped at the sun, मैं भी जाके सन में गिर गया, मैंने भी अपने आप को एक तरीके से यहाँ पे खत्म कर लिया। ठीक है, और at to give it my loving friends to keep, मतलब यहाँ पे इस टाइम पे कह रहा है ऐसा हुआ कि जो मेरे लविंग फ्रेंड्स थे, जो मेरे क्लोज्ड वंस थे, वो भी मेरा, उन्होंने मेरा साथ छोड़ दिया, वो भी चले गए इस दुनिया से। ठीक है, not man could do have I left undone, and see you see my harvest what I reap this very day, now the year is run. ठीक है, वो कह रहा है कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं था जो मैंने नहीं किया, ठीक है, अपने आप को, अ, ठीक प्रूफ करने के लिए, क्योंकि, अ, जो, अ, ये जो कैरेक्टर है Patriot, ये मानता है कि ये इसने ठीक किया था, लेकिन लोगों ने इसको मिसअंडरस्टूड कर लिया। ठीक है, ये ठीक था अपनी जगह पे, लेकिन लोगों ने इसको मिसअंडरस्टूड किया और फिर इसको लोगों ने मार दिया था। ठीक है, वो कह रहा है ऐसा, ऐसा कुछ भी नहीं था, अ, जो मैंने नहीं किया अपने आप को, अ, बत-, लोगों को बताने के लिए कि मैं सही हूँ, लेकिन लोगों ने मेरी बात को नहीं माना। ठीक है, और इन the end क्या हुआ आपके सामने ही है, मतलब, अ, जो रिजल्ट्स है, आउटकम है, वो सामने है, वो ये है कि, अ, इन the end मुझे मार दिया जा रहा है, मुझे लेके जा रहे हैं मारने के लिए। ठीक है, this very day now a year is run, वो भी बता रहा है, फिर याद कर रहा है एक साल पहले की बात है जब मुझे लोग एज अ हीरो मानते थे, लेकिन आज सब कुछ उल्टा हो चुका है।
ठीक है। अब वो कह रहा है कि अब फिर वापस, अब एक साल तो निकल चुका है, अब वो प्रेजेंट में आ गया। अब प्रेजेंट में वो बता रहा है कि अब मैं उसी जगह से निकलता हूँ, लेकिन अब छतों पे कोई भी नहीं है। जस्ट अब पेलसाइड फ्यू, पेलसाइड मतलब एक बीमारी है, एक बीमारी होती है पेल्सी, ठीक है, ज़्यादातर बुजुर्गों को होती है, ठीक है। तो वो कह रहा है अब कुछ नहीं है, खाली कुछ डिसीज लोग हैं जो बैठे हुए हैं विंडोज पे, ठीक है। For the best of the sight is all allowed, ठीक है, मतलब कोई भी नहीं है मुझे देखने के लिए। पहले तो लोग चीखते थे, चिल्लाते थे, अब कोई भी नहीं है। At the shambles gate, shambles gate वो है जहाँ पे ये हॉलोस का गेट है, ठीक है, हेलोस का गेट, मतलब ये वो गेट है जहाँ पे फांसी दी जाती है, जहाँ लोगों को मारा जाता है, एग्जीक्यूट किया जाता है, गला काटा जाता है, गर्दन काटी जाती है, या फिर उसको फांसी की सजा दी जाती है, वो है। वो कह रहा है अब, अब तो सिर्फ मुझे आवाज़ वहीं पे आ रही है, लोग सारे के सारे वहीं इकट्ठे हैं, ठीक है। By the very scaffold foot, scaffold वो है, वही स्कैफोल्ड भी वही जगह है जहाँ पे इंसान को एग्जीक्यूट किया जाता है, फांसी की सजा दी जाती है या बीहेड किया जाता है, ठीक है। तो कह रहा है मुझे लग रहा है कि अभी लोग ना तो छतों पे हैं, ना वहाँ पे, ना विंडोज पे बैठे हैं, अब लोग सारे के सारे वहीं पे हैं जहाँ पे मुझे मारा जाएगा, जहाँ पे मुझे एग्जीक्यूट किया जाएगा, ठीक है। I go in the rain and more than needs a rope cut, वो कह रहा है मैं बारिश में चलता हुआ जा रहा हूँ, उस जगह से जा रहा है, अब इसको लोग लेके जा रहे हैं, ठीक है, इसके हाथ बांधे हुए हैं, a rope cuts both my wrist behind, इसके हाथ बांधे हुए हैं पीछे रस्सी से, उस और उस रस्सी से इसके रिस्ट कट रही है, ठीक है, आपके हाथ बांध दिए जाए रिस्ट से तो वहाँ पे आ, कट कट का निशान पड़ता है रोप से, ठीक है। तो उसको लेके जा रहे हैं एग्जीक्यूट करने के लिए, ठीक है। तो ये वहाँ से जब निकल रहा है सड़क से तो अपना एक साल पहले का वो याद कर रहा है कि अब कोई भी नहीं है मुझे चीयर अप करने के लिए। वो कह रहा है सारे के सारे लोग यहाँ पे इकट्ठे हैं जहाँ पे मुझे फांसी की सजा दी जाएगी, दी जाएगी या फिर मेरा गर्दन काटी जाएगी, ठीक है। तो वो वही बता रहा है। And I think by the feel my forehead bleeds, वो कह रहा है मेरे फोरहेड जो है, मेरा माथा है, वहां पे भी थोड़ी सी ब्लीडिंग हो रही है, मुझे ऐसा लग रहा है। For the fling whoever has a mind stones at me for my years misdeed, वो कह रहा है कि जो भी फ्लिंग मतलब फोर्सफुली फेंका गया, पत्थर मार रहे हैं लोग इसको, ठीक है, यहाँ पे वो कह रहा है जो भी लोग मुझे पत्थर मार रहे हैं, ऐसा नहीं है कि कोई वो बेवकूफ लोग हैं, वो दिमाग वाले लोग हैं, ठीक है, लेकिन वो कह रहा है कि उन लोगों को एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है कि मैंने गलत किया है। वो कह रहा है मैंने गलत किया नहीं है, लेकिन मिसअंडरस्टैंडिंग है, इसलिए वो लोग मुझे पत्थर मार रहे हैं। अब फिर वो इसको इन the end यहाँ ले लेके चला जाते हैं और इसको मार देते हैं, इसे एग्जीक्यूट कर दिया जाता है इस Patriot को, इस पोएम के कैरेक्टर को, ठीक है। फिर फाइनली ये जो वर्ड्स हैं यहाँ पे बोल रहा है thus I entered and thus I go, मतलब मैं आया दुनिया में और अब मैं जा रहा हूँ, ठीक है, मैं मर चुका हूँ, मेरे को मार दिया गया। फिर कह रहा है in triumphs people have drop down and triumphs people drop down का मतलब यहाँ पे ये है, वो कह रहा है कि मेरी इस हार में भी मेरी जीत है, ठीक है। ट्रायम्फ्स मतलब मेरी, ट्रायम्फ मतलब विक्ट्री, मेरी विक्ट्री किसमें है, क्योंकि लोगों ने मुझे मार दिया है, उसके बाद भी मैं जीत गया हूं क्योंकि मैं सही था, ठीक है। भले ही मैं लोगों को प्रूव नहीं कर पाया कि मैं सही था, लेकिन मेरी मरने में भी मेरी जीत है क्योंकि मैं सही था, मैंने गलत नहीं किया है, ठीक है। पेड बाय the world, अब ये लास्ट तीन लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है। Paid by the world what douse मतलब होता है डू, यहाँ दाऊ मतलब यू ओ, ठीक है, what do you ओ। यहाँ पे गॉड इससे पूछ रहा है, अब यहाँ गॉड की बात हो रही है, गॉड और पोइट की बात हो रही है, Patriot की बात हो रही है। गॉड इससे कह रहा है कि तुम्हारे जो भी, जो भी तुमने खराब किया, जो भी तुम्हारे मिसडीड्स थे, ठीक है, वो सारे के सारे तुमने पे कर दिए उस वर्ल्ड में जहाँ से तुम आए हो। लोगों ने तुम्हें मार दिया, तुम्हारे जो भी अगर मिसडीड थे, थोड़े बहुत भी थे, उसकी सजा लोगों ने तुम्हें दी दी। अब तुम्हारा कोई, अब तुम्हारा, अब तुम्हारी कोई सजा नहीं है, ठीक है, अब तुम सजाओं से मुक्त हो चुके हो क्योंकि तुम्हारी सजा लोगों ने तुम्हें वहां पे जमीन पे दे दी है, ठीक है। तो, तो यहाँ पे वो ये गॉड ने पूछा है, paid by the world what do you owe now, ठीक है, गॉड माइट क्वेश्चन, फिर यहाँ पे बोल रहा है, ये गॉड, गॉड ने सवाल पूछा है, ठीक है। तो मतलब तुम्हारी सारी सजा तुम्हें दे दी गई है, अब तुम्हारे ऊपर कोई सजा नहीं है, अब तुम क्या चाहते हो, ठीक है। अब now instead 'tis God shall shall repay I am safer. So वो कह रहा है कोई बात नहीं, लोगों ने मुझे नहीं समझा, लोगों ने मुझे मिसअंडरस्टूड करके मुझे फांसी की सज़ा दी या मुझे एग्जीक्यूट कर दिया, वो बात ठीक है, पर जो मेरा गॉड है वो जानता है कि मैं सही था, मैं गलत नहीं था, और मुझे पता है कि अब मुझे जो गॉड है वो, वो, वो मुझे हेवन में भेजेगा क्योंकि गॉड को मालूम है मैं सही था, ठीक है, गॉड जानता है कि मैं सही हूँ और मुझे हेवन मिलेगा, ठीक है। तो ये अपने आप को एक तरीके की बोल रहा है कि उसको संतावना मिल रही है, एक तरह की उसे खुशी है कि एटलीस्ट गॉड को तो पता है कि मैं सही था और मुझे हेवन मिलेगा, ठीक है, मुझे हेल नहीं मिलेगा क्योंकि मैं सही हूँ। लोग भले ही ज़मीन पर नहीं समझ पाए कि आ, मैं सही था, लोगों ने मुझे मिसअंडरस्टूड करके मुझे एग्जीक्यूट किया, बट गॉड को पता है, गॉड सब देख रहा है, गॉड मुझे डेफिनेटली हेवन देगा, ठीक है। तो ये लास्ट तीन लाइन ये बताती हैं कि Patriot में <clears throat> पोइट का काफ़ी बिलीफ है, ठीक है, रिलीजियस बिलीफ है, और उसे लगता है कि भले ही दुनिया आपके साथ गलत कर दे, लेकिन जो आपके कर्मा है अगर वो आपके अच्छे हैं तो गॉड अल्टीमेटली आपको अपने आपके कर्मों की अच्छी आपको फल मिलता है, ठीक है। तो गाइस ये था वीडियो, अगर वीडियो पसंद आया तो डेफिनेटली इस वीडियो को शेयर करें और मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में कि आपको वीडियो कैसा लगा। Have a nice day, bye bye, take care, thank you.